बिहार के सियासत से जुड़ी इस वक्त की सबसे बड़ी खबर आपको दे दे एक और बड़ी खबर जेडियू के लगबग एक दरजन विधायकों का मुबाइल नौट रिचेवल आ रहा है ये सुत्रों के हवाले से खबर दे रहे हैं नितीश कुमार और उनकी पाटी जेडि बुलाईए तमाम जो आरजेडि कोटे के विधायक हैं जो बिहार सरकार में मंत्री हैं जो एमलसी है वो पहुँच रहे हैं लेकिन इन सब के बीच लालू प्रसाद यादों की एक परतिकरिया भी सामने हैं और अब नितीश कुमार के लिए खेला बड़ा होते दिख रहा है नितीश कुमार की पार्टी जेडियू के अंदर घमासान मचा है खबर है कि नितीश के इस फैसले से बीजेपी में जाने वाले फैसले से जेडियू के कई विधायक नाराज हैं खफा हैं लालू प्रसाद यादों ये दावा करते हैं कि बिहार में वो बहुमत के आंकरों के साथ सरकार बनाएंगे तो इस बीच नितिश कुमार की पार्टी जेडियू के एक दर्जन विधायकों का मुबाइल नौट रिचेवल आ रहा है ये सुत्रों के अवाले से खबर दे रहे हैं कि जेडियू के अंदर जेडियू के मुखिया नितिश कुमार बहुत टेंसन में और टेंसन बराने वाली एक खबर भी है क्योंकि एक और एक और बीजेपी बड़ी बैठक कर रही है रनिति बना रही है दुसरी और बिहार में नितिश कुमार खेला करने की प्लानी में है पत्ना में बैठे बिहार के सियासत के सबसे बड़े सियासी गुरू लालू प्रसाद भी रनीती बना रहे हैं और लालू प्रसाद यादव ये दावे भी कर रहे हैं कि लालू यादो की पाटी आर जेडी के पास बहुमत क्या करे हैं इस बीच जेडियू के कई विधायकों का मुबाइल नौट रिचेबल होना यानि पहुत से दूरे बाते नहीं हो पा रही है ये बरी खबर इस वक्त के आपको दे रहे जेडियू कोटे के अंदर भी घमासान मचा है बिहार सरकार में कौन आएगा किसकी ताजपोसी होगी मुख्यमंत्री के रूप में क्या एंडिये के साथ जाकर नितिस एक बार फिर से बिहार के मुख्यमंत्री के रूप में सपत ले हैं क्योंकि ये कहा जा रहा है कि बहुत हुआ खिच्तान ना तो कोई बयान नहीं कोई सीधी परतिक्रिया नहीं कोई बड़ा एक्सन नहीं कोई फर्मान सीधे बयान बादी हो रही है तो अलग-अलग दलों के नेताओं में सामंजस से भी या स्थापित की जा रही है नितिश नहीं माने तभी ये फैस्तला लेंगे इधर तेज़स्वी आदो ने आज नितिश कुमार के साथ बकसर जाने का कारिक्रम रद कर दिया है और बड़ी ख़बर लागातार जो सामने आ रही है वो हम आपको लागातार अप्डेट दे रहे हैं आरजेडि इस पर सब की निगाय और हमारी भी आप तोड़े विहानित के साथ बने रहें धन्यवाद